अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम एक ट्रायंगल का escribed circle या E-circle ड्रॉ करेंगे। E-circle की डेफिनेशन के मुताबिक a circle which touches one side of a triangle externally and two produced sides internally is called escribed circle या E-circle। इसके Centre को हम E-centre कहते हैं और इसके Radius को e-radius कहते हैं। तो सबसे पहले हमें एक ट्रायंगल गिवन है ABC, हम इसकी दो साइड्स को प्रोड्यूस कर लेते हैं और देखते हैं कि इसको फिर कैसे ड्रॉ करना है। इसकी एक साइड हम AB को आगे प्रोड्यूस कर लेते हैं क्योंकि ये इसकी साइड का हिस्सा नहीं है, तो इसलिए हम इसको डॉटेड लाइन से शो करते हैं। तो हमने AB को आगे बढ़ा दिया, इसको कोई हम नाम दे सकते हैं, से इसको हम पॉइंट D कह लेते हैं। AB को आगे बढ़ा दिया। इसी तरह AC को भी हम आगे प्रोड्यूस कर देते हैं और यहाँ पर इसको पॉइंट E का नाम दे लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, इस एंगल B का यानी कि एंगल CBD बनता है, इसका bisector ड्रॉ करेंगे और इसी तरह इस एंगल का, एंगल C का यानी कि ECB का bisector ड्रॉ करेंगे। तो उसके लिए हम कंपास को मुनासिब खोलकर पॉइंट B को मरकज मानकर एक एंगल ड्रॉ करेंगे। पॉइंट B पर हमने कंपास को रखा और एक हमने मुनासिब Radius का एंगल ड्रॉ कर लिया। अब इसको बाइसेक्ट करने के लिए जहां से ये एंगल स्टार्ट हो रहा है वहां पर हम कंपास रख कर एक आर्क लगाएंगे। कंपास को हम थोड़ा सा खोल के फिक्स कर लेंगे। अब कंपास हम कम ज्यादा नहीं करेंगे। तो एक आर्क हमने यहाँ पर लगाई जहां से ये एंगल स्टार्ट हुआ है। इसी तरह यहाँ पर ये एंगल एंड हो रहा है, हम कंपास को इस पॉइंट पर रखकर दूसरी आर्क लगाते हैं। तो इन दोनों पॉइंट्स, इन दोनों आर्क्स ने जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट किया, इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट किया इन दोनों आर्क्स ने, इसको हम पॉइंट बी के साथ मिलाते हुए आगे बढ़ा देंगे तो ये एंगल बी का bisector होगा।
इसको हम आगे बढ़ा देते हैं और इसको कोई नाम दे लेते हैं, से ये BF है। जिस तरह हमने इस एंगल का bisector ड्रॉ किया है, बिल्कुल उसी तरह हम एंगल सी का भी bisector ड्रॉ करते हैं। उसके लिए हम कंपास को मुनासिब खोलकर इतना खोलेंगे कि ये वाला एंगल डिस्टर्ब ना हो। कंपास की नोक को हम पॉइंट सी पर रखेंगे और एक एंगल लगाएंगे। ये एंगल यहां से स्टार्ट हुआ है और इस पॉइंट पर एंड हो रहा है। तो एक हम आर्क इस पॉइंट पर रखकर लगाएंगे। ये जो पॉइंट जहां पर ये एंगल सी एंड हुआ है, हम कंपास को मुनासिब खोलकर फिक्स कर लेते हैं। इस पॉइंट पर रखकर एक आर्क लगाते हैं और एक आर्क हम पॉइंट जहां पर ये एंगल एंड हुआ है, इस पॉइंट पर एंड हुआ है, तो इस पर रख के लगाते हैं। तो ये दोनों आर्क्स जो हमने एक इस पॉइंट पर रख के लगाई और एक इस पॉइंट पर रख के लगाई, वो यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रही हैं। तो हम पॉइंट सी को इसके साथ मिलाते हुए आगे बढ़ा देंगे। तो इस तरह ये जो एंगल सी है इसका external bisector होगा। ये डी पॉइंट था, इसको ऊपर लगा लेते हैं। इसको हम नाम दे लेते हैं पॉइंट जी का। अब इन दोनों एंगल bisectors ने इस पॉइंट पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट किया। इस पॉइंट को हम point I का नाम दे लेते हैं या O का भी नाम दे सकते थे। ये हमारा जो escribed circle है उसका Centre होगा। अब escribed circle ड्रॉ करने के लिए हम कंपास की नोक को point I पर रखेंगे। कंपास की नोक हम point I पर रखेंगे और किसी एक side पर, ये BC side पर या ये CE side पर या ये BD side पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। तो हम इस BD side पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं। उसके लिए हम कंपास की नोक को point I पर रखेंगे और ये जो BD से कम से कम फासला है इस point I का, उससे ज्यादा कंपास खोलेंगे। ये फासला कम से कम है इस लाइन BD का इस point I से। हम कंपास को इससे थोड़ा सा ज्यादा खोल लेते हैं, इतना खोल लेते हैं। इतना खोलने के बाद हम कंपास के नोक को इस पॉइंट पर रखेंगे और एक आर्क लगाएंगे।
जो ये नीचे वाली लाइन है इसको दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी। तो पॉइंट बी यहाँ पर आ रहा है, तो पॉइंट बी को हम थोड़ा साइड पर लिख लेते हैं ताकि ये मिक्स अप ना हो जाए। पॉइंट बी हम, ये वाला पॉइंट बी था, पॉइंट बी को हम यहाँ पर लिख लेते हैं। तो कंपास की जो पॉइंट है हम उसको point I पर रखते हैं और एक आर्क लगाएंगे। ये आर्क इस लाइन जो है BD इसको दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है, एक इस पॉइंट पर और एक इस पॉइंट पर। अब हमने क्या करना है, ये जो लेंथ है हमारे पास, ये वाली लेंथ है, हमने कंपास को इस लेंथ के हाफ से ज्यादा खोलना है, तो यानी कि हम कंपास को तकरीबन इतना खोल लेते हैं। इतना खोलने के बाद एक दफा इस पॉइंट बी, ये जो पॉइंट है हमारे पास, ये जो हमने आर्क लगाई थी, इस पॉइंट पर हम कंपास को रख कर आर्क लगाएंगे। आपकी कंपास डिस्प्लेस नहीं होनी चाहिए। इसी Radius की आर्क इस पॉइंट पर हमने ये दूसरा जो पॉइंट था उस पर रख के लगाएंगे। जहां पर ये दोनों आर्क्स मिलती हैं इस point I को उस पॉइंट के साथ मिला देंगे। और इसको IH का नाम दे लेते हैं और इस पॉइंट को पॉइंट, कोई भी पॉइंट कह सकते हैं, से पॉइंट J कह लेते हैं। ये वाला जो पॉइंट है इसको हम पॉइंट J का नाम दे लेते हैं। अब हम कंपास को खोलेंगे point I से लेके पॉइंट J तक और एक circle ड्रॉ करेंगे। हमने कंपास को point I पर रखा और इसको एग्जैक्ट खोला पॉइंट J तक। पॉइंट J पर तक खोलने के बाद हम circle ड्रॉ करेंगे और ये वाला जो circle है ये triangle की एक साइड को externally टच करेगा और दो प्रोड्यूस साइड्स को इंटरनली टच करेगा। देख लें, ये जो हमने circle लगाया है point I के साथ, इसने BC side को इस triangle की BC जो side है इसको externally टच किया, बाहर से टच किया, और इसकी जो दो प्रोड्यूस साइड्स थी उनको इंटरनली टच किया। तो ऐसे circle को हम escribed circle कहते हैं या E-circle कहते हैं। और इसके डेफिनेशन के मुताबिक a circle which touches one side of a triangle externally and two produced sides internally is called escribed circle. Its center is called E center and its radius is called E radius. यानी कि point I इसका E center है और I से लेके J तक का जो फासला है ये E radius है। तो इस तरह हमने escribed circle को कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी चैप्टर के नेक्स्ट टॉपिक को कंप्लीट करेंगे।